और झारखंड के सी एम हेमंत सोरेन ने आज बरहेट सीट से अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। वहीं हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने भी गिरिडीह की गांडेय सीट से आज पर्चा भरा।
तस्वीरें हेमंत सोरेन के नामांकन की है। आज उन्होंने बरहेट विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल किया। बरहेट विधानसभा सीट साहिबगंज जिले में आती है। बरहेट में दूसरे चरण में बीस नवंबर को वोटिंग होगी। हेमंत सोरेन ने दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी के सिमोन माल्टो को बरहेट से हराया था और एक बार फिर इसी सीट से हेमंत सोरेन किस्मत आजमा रहे हैं। तो बीजेपी ने अभी तक बरहेट सीट पर पत्ते नहीं खोले हैं। बरहेट के चुनावी मैदान में बीजेपी उम्मीदवार का अभी तक इंतजार है। वहीं बरहेट के चुनावी दंगल में हेमंत सोरेन जोर शोर से चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। उन्होंने इस सीट पर जीत हासिल करने के लिए पूरा जोर लगाया हुआ है। इस बीच हेमंत सोरेन ने नामांकन के मौके पर बोरियो के डुमरिया मैदान में रैली को भी संबोधित किया। आज ही हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने भी गिरिडीह की गांडेय सीट से नामांकन किया है। इस मौके पर गांडेय के पूर्व विधायक सरफराज अहमद भी मौजूद रहे। इससे पहले कल्पना सोरेन ने पांच महीने पहले गांडेय विधानसभा क्षेत्र से ही उपचुनाव में जीत हासिल की थी। कल्पना सोरेन की सीट पर भी बीस नवंबर को वोटिंग होगी। इस बार झारखंड में दो चरणों में मतदान होगा। पहले चरण की वोटिंग तेरह नवंबर को होगी।
इधर सेबी चीफ माधवी पुरी बुच को संसद की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी यानी पी ए सी के सामने पेश होने के समन पर बीजेपी कांग्रेस आमने सामने है। माधवी बुच के आज पी ए सी के सामने पेश नहीं होने के बाद दोनों पार्टियों के बीच बयानबाजी तेज हो गई है।
पी ए सी की आज होने वाली बैठक हंगामेदार होने की उम्मीद थी, लेकिन सेबी चेयरमैन माधवी पुरी बुच ने जरूरी काम का हवाला देकर पेशी से छूट मांग ली। ऐसे में पी ए सी के चेयरमैन के सी वेणुगोपाल ने बैठक स्थगित कर दी। माधवी पुरी बुच को सेबी के कामकाज की समीक्षा के लिए समन किया गया था।
Because of the personal exigency, she is not in a position to travel to Delhi. Today morning nine thirty, she informed that she is not in a position to travel to Delhi. But being considering a woman's request, we, we thought that it is better to postpone today's meeting for another day.
P A C में बीजेपी के सदस्यों ने के सी वेणुगोपाल के रवैये को राजनीति से प्रेरित बताया और लोकसभा स्पीकर से शिकायत की।
Union ministers, senior leaders are sitting और वो उठकर चले जाते हैं, ये ठीक नहीं है।
दरअसल हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में लाभ का पद रखने को लेकर लगाए गए आरोपों के बाद से माधवी पुरी बुच लगातार कांग्रेस के निशाने पर रही हैं।
मोदी कैबिनेट की मीटिंग में कई अहम फैसले हुए हैं। बिहार में दो सौ छप्पन किलोमीटर रेल लाइन का दोहरीकरण होगा। अमरावती को रेल नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। कृष्णा नदी पर तीन दशमलव दो किलोमीटर लंबा पुल बनाया जाएगा और अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक हज़ार करोड़ का फंड देने का फैसला।
बहुत इम्पॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है नॉर्थ बिहार को और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को स्ट्रैटेजिक कनेक्टिविटी देने के लिए बड़ा प्रोजेक्ट सैंक्शन हुआ है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट सैंक्शन हुआ है। ये प्रोजेक्ट है दो सौ छप्पन किलोमीटर, दो सौ छप्पन किलोमीटर का, नरकटियागंज, रक्सौल, सीतामढ़ी, दरभंगा, नरकटियागंज, रक्सौल, सीतामढ़ी, दरभंगा और सीतामढ़ी मुजफ्फरपुर। आने वाला समय छठ का समय है, तो आप सबको बहुत अग्रिम शुभकामनाएं दीपावली और छठ की। और इसमें आज माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अप्रूव किया है कैबिनेट में एक बहुत लंबे समय से लंबे समय से जो उत्तर बिहार के आ, हमारे सभी साथियों की जो ड्रीम थी, उस ड्रीम प्रोजेक्ट को आज अप्रूव किया गया है। इस प्रोजेक्ट में आ, करीब करीब चालीस के आसपास तो बड़े ब्रिजेस हैं।